दोस्तों भारत और और उस्टेलिया की बेच चल रहे टेस्ट मैच के ऊपर शोय वक्तर का बड़ा बयान आया है उन्होंने भारत के लिए कुछ अच्छी बात कही है, कुछ बड़ी बात कही है उन्होंने कहा है कि चोटों के बावजूट बिस्पेन टेस्ट में और शेलिया को भारत हराने वाला है और शेलिया दोरे पर गई टीम इंडिया के खेल से पाकिस्तान के पूर्वे तेस के इंदबास शोय वक्तर बेहत प्रभावित हैं पाकिस्तान के इस तेस गिंदबास को पूरा भरूसा है कि टीम इंडिया अब ब्रिस्पेन टेस्ट में और शेलिया को हरा कर ये सिरीज अपने नाम करेगी वैसा भारती टीम इस वक्त अपने स्टार खिलाडियों की चोटों से जूज रही है लेकिन इसके बावजूद अक्तर ने कहा कि टीम इंडिया जिस करेक्टर को दर्शा रही है वो ब्रिस्पेन में मेजबान टीम को पीट देगी बॉर्डर कावसकर ट्रॉफी में तीन टेस्ट के बाद फिलाल दोनों टीमें एक एक की बराबरी पर हैं सिरीज का चौथा और अंतिम मैच निर्णायक होगा जो ब्रिस्पेन की गाबा मैदान पर खेला जाएगा ये फिच तेज गेंदबासों के लिए मदद कार रहेगी टीम इंडिया के खेल में से एक की बाद है कि उसके सब भी अनववी टेस गेंदबास चोटी लोकर सिरीज से पहले ही बाहर हो चुके है अब भाती टीम को अपनी आखरी मैच में तेज गेंदबासों के साथ ये जंग लड़नी है जो अपना पहला दूसरा या तीसरा ही टेस्ट मैच खेल रही होंगे इसके बावजुद इस पूर्वे टेस गेंदबास ने भरोसा जदा है कि टीम इंडिया कंगारूं का ब्रिस्बेन के मैदान पर हरा सकते है दोस्तों अगर आपको भी लगता है कि टीम इंडिया ही जैते गिये टेस्ट मैच दो नीचे कॉमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं साथ ही इस वीडियो को लाइक सरूर करें